हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj study material में। फ्रेंड्स, आज हम थर्ड लेसन लेकर आए हैं। क्लास सेवन्थ की बुक स्टार्ट कर रखी है हमने, हमारे अतीत। दो लेसन पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं और आज का लेसन है हमारा दिल्ली के सुल्तान। अब हम दिल्ली के सुल्तानों के बारे में पढ़ने वाले हैं। दिल्ली पर किन किन शासकों ने राज किया है, यहाँ पर किस किस ने शासन किया है और वे सुल्तान कौन कौन से थे जिन्होंने यहाँ पर शासन किया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी हमारी डेली क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि क्लासेज के नोटिफिकेशन टाइम से पहुँचते रहे। तो चलिए देखते हैं दिल्ली के सुल्तान के बारे में। देखिए, इससे पहले हमने जो लेसन पढ़ा था उसमें कावेरी डेल्टा के बारे में पढ़ा था। वहाँ पर जो क्षेत्र हुए थे, इससे पिछले लेसन में तीन हमने पढ़ा था त्रिपक्षीय संघर्ष, जिसमें पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट शासकों के बारे में पढ़ा था। उनके क्षेत्र कहाँ कहाँ थे, इन सब के बारे में हमने पढ़ लिया था। अब इसके बाद राजधानी जो दिल्ली बनती है, क्या कारण है कि मुख्य रूप से दिल्ली केंद्र बना रहा, इसके बारे में देखते हैं। दिल्ली महत्वपूर्ण शहर कब बना? अब सबसे पहले देखिए यहाँ से देखते हैं, दिल्ली महत्वपूर्ण शहर बारहवीं सदी में बना। अब यहाँ पर एक तालिका भी दी गई है। सबसे पहले चलिए देख लेते हैं कि दिल्ली को बसाया किसने था। पहले पहल तोमर राजपूत काल में दिल्ली की साम्राज्य की राजधानी बनी। तो एक बारहवीं सदी के मध्य में तोमरों को अजमेर के चौहानों, जिन्हें चाहमान के नाम से भी जाना जाता है, ने परास्त किया। तोमर और चौहानों के राज्यकाल में ही दिल्ली वाणिज्य का महत्वपूर्ण केंद्र बनी। और इसी क्रम में जो दिल्ली को बसाया था तोनम तोमर संबंधित ही थे एक शासक अनंगपाल सिंह तोमर। अनंगपाल तोमर थे जिन्होंने दिल्ली को बसाया था। इस शहर में बहुत सारे समृद्धशाली जैन व्यापारी थे जिन्होंने अनेक मंदिरों का निर्माण भी करवाया था। दिल्लीवाल कहे जाने वाले सिक्के भी यहाँ ढाले जाते थे जो काफ़ी प्रचलन में थे। ये देखिए, ये यहाँ पर कुछ शहर दिखाए गए हैं जो तेरहवीं और चौदहवीं सदी में रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर तुगलकाबाद, ये आदिलाबाद, होजे सुल्तानी, यहाँ पर कुतुब मीनार है जो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी। ये दिल्ली एक कोहना, ये हौज खास, सीरी, जहाँपनाह, फिरोज शाह कोटला, तो ये सब कुछ जगह है जो इम्पोर्टेंट रही है। तेरहवीं सदी के आरंभ में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। अब ये दिल्ली सल्तनत की स्थापना यहाँ कैसे हुई? देखिए, जो मोहम्मद गोरी आते हैं भारत पर आक्रमण करने, तो वो यहाँ के जब क्षेत्रों को जीत कर जाता है यहाँ से, तो अपने विजित क्षेत्रों पर कुतुबुद्दीन ऐबक जो उनका गुलाम था उसे छोड़ जाता है और कुतुबुद्दीन ऐबक यहाँ पर शासन करता है और एक नए वंश की नींव डालता है जिसे कहा जाता है गुलाम वंश। तो इस क्रम में कुतुबुद्दीन ऐबक से ही शुरू होता है दिल्ली के सुल्तानों के यहाँ पर शासन शुरू होता है।
तो ये कब शुरू होता है? तेरहवीं सदी के आरंभ में। इसके साथ दिल्ली एक ऐसी राजधानी में बदल गया जिसका नियंत्रण इस उपमहाद्वीप के बहुत बड़े क्षेत्र पर फैला था। जैसे कि अभी हमने यहाँ पर आपको कुछ बताए भी, कुछ क्षेत्र दिखाए जो इम्पोर्टेंट रहे हैं। इसके बाद यहाँ एक तालिका है, चलिए सबसे पहले इस तालिका को देखते हैं। इस तालिका में बताया है कि जो सल्तनत काल रहा है उसमें दिल्ली पर किन शासकों ने राज किया। तो सल्तनत काल में दिल्ली पर पांच प्रमुख वंश हुए हैं जिन्होंने यहाँ पर शासन किया है। वे पांच प्रमुख वंश कौन-कौन से हैं, उन वंश के से पहले एक बार यहाँ देख लेते हैं। राजपूत वंश, जब यहाँ पर राजपूत वंश थे उनमें तोमर वंश में कौन थे? अनंगपाल तोमर थे जिन्होंने 1130 से 1145 तक यहाँ शासन किया है। इसके बाद चौहान, जिनमें पृथ्वीराज चौहान प्रमुख रहे हैं, इन्होंने 1175 से ग्यारह सौ बानवे तक शासन किया है। इसके बाद जो सल्तनत काल शुरू होता है इसमें प्रारंभिक तुर्की शासक, जो तुर्की शासक रहे हैं, गुलाम वंश रहे हैं ये, इन्होंने 1206 से 1290 तक शासन किया है। और इस 1206 से 1290 के बीच में कौन-कौन से शासक हुए हैं? इनमें सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक, जिन्होंने 1206 से 1210 तक शासन किया। इसके बाद इनके दामाद थे शमसुद्दीन इल्तुतमिश, 1210 से 1236 तक ये शासन करते हैं। फिर रजिया सुल्तान जो इल्तुतमिश की पुत्री थी, इन्होंने 1236 से 1240 तक शासन किया है। और इसके बाद कुछ राजा हुए, कुछ शासक हुए, लेकिन वो इतने महत्वपूर्ण नहीं रहे। जो गयासुद्दीन बलबन हैं, इन्होंने शासन किया है बारह सौ छियासठ से बारह सौ सतासी तक। तो तुर्की शासक या गुलाम वंश कह लीजिए, ये मुख्य रूप से चार शासक इसमें प्रमुख रहे हैं। और इस तरीके से तुर्की शासकों ने 1206 से 1290 तक यहाँ पर शासन किया है। और इधर देखिए ये इल्तुतमिश का मकबरा दिखाया गया है। अब जब गुलाम वंश समाप्त होता है तो इसके बाद नींव डलती है खिलजी वंश की। खिलजी वंश जो 1290 से 1320 तक रहा है। ये देखिए जो यहाँ कैटेगरी वाइज दिखाए गए हैं इनके ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है और सारे शासकों का तो ये ईयर याद होना भी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन में किसी के बारे में पूछ लिया जाता है कि उसने कब से कब तक शासन किया है, या फिर सब इन्हें क्रम से लगाना दे दिया जाता है कि कुतुबुद्दीन जो गुलाम वंश था सबसे पहले कौन सा आया था, गुलाम वंश, उसके बाद खिलजी वंश, ऐसे ही इन्हें सारे वंश के नाम दे दिए जाते हैं और इन्हें क्रम से लगाने के लिए बोल दिया जाता है। तो खिलजी वंश में जो प्रथम शासक रहे हैं जलालुद्दीन खिलजी, जिन्होंने खिलजी वंश की नींव डाली थी, इन्होंने 1290 से बारह सौ छियानवे तक शासन किया था। अब इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी जो जलालुद्दीन खिलजी के भतीजे थे, इन्होंने बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक शासन किया और इसके बाद तेरह सौ सोलह तक, सोलह से तेरह सौ बीस तक इनके बाद में कुछ शासक रहे हैं, लेकिन वो इम्पोर्टेंट नहीं रहे इतने। और उसके बाद जब ये समाप्त होता है खिलजी वंश कब, 1320 में, तब नींव पड़ती है तुगलक वंश की, जो शासन करते हैं यहाँ पर 1320 से 1414 तक।
ये देखिए, ये यहाँ पर अलाई दरवाज़ा दिखाया गया है। ये अलाई दरवाज़ा कहाँ बना है? जो कुतुब मीनार है उसी के परिसर में अलाउद्दीन खिलजी ने ये अलाई दरवाज़ा बनवाया था। अब तुगलक वंश जो 1320 से 1414 तक रहा है, इसमें प्रथम शासक गयासुद्दीन तुगलक थे, जिन्होंने तुगलक वंश की नींव रखी और 1320 से 1324 तक शासन किया। इसके बाद आता है मोहम्मद तुगलक। इन्हें मोहम्मद बिन तुगलक इनका पूरा नाम था। इन्होंने 1324 से तेरह सौ इक्यावन तक शासन किया। इसके बाद फिरोज शाह तुगलक, जिन्होंने तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी तक शासन किया था। अब इसके बाद सैयद वंश आता है, दिल्ली पर जो शासन करते हैं उनमें, और सैयद वंश 1414 से चौदह सौ इक्यावन तक शासन करते हैं, जिनमें प्रमुख शासक रहे हैं खिज्र खां। इन्होंने 1414 से 1421 तक शासन किया था। इसके बाद इनके उत्तराधिकारी होते हैं जो शासन करते हैं। और इसी तरीके से फिर चौदह सौ इक्यावन में लोधी वंश की नींव पड़ती है दिल्ली पर, जिन्होंने चौदह सौ इक्यावन से 1526 तक शासन किया। प्रमुख राजा रहे थे इसमें बहलोल लोधी, जो चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी तक शासन करते हैं। इसके बाद इनके पुत्र सिकंदर लोधी और फिर इब्राहिम लोधी। और 1526 में इनका अंत होता है कब? जब बाबर भारत पर आक्रमण करता है और पानीपत का प्रथम युद्ध होता है इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच, और सल्तनत काल समाप्त होकर मुगल वंश की नींव पड़ती है। तो ये थी तालिका जिसमें इन सारे शासकों को यहाँ पर सीरियल वाइज दिखाया गया, जिनमें सबसे पहले कौन थे? सबसे पहले यहाँ पर सल्तनत काल की अगर बात की जाए, सबसे पहले तुर्की शासक गुलाम वंश, दूसरे थे खिलजी वंश, फिर तुगलक वंश और उसके बाद सैयद वंश और अंतिम में लोधी वंश। ये थे सल्तनत काल के पांच प्रमुख वंश। चलिए अब फिर से लौट कर आते हैं, यहाँ देखते हैं दिल्ली के सुल्तानों के बारे में अब जानकारी देख लेते हैं कहाँ कहाँ से प्राप्त होती है। अभिलेख, सिक्कों और स्थापत्य के माध्यम से काफ़ी सूचनाएं मिल जाती है। इसके अलावा भी महत्वपूर्ण है वे इतिहास, तारीख, तारीख क्या ये एक वचन है और तवारीख बहुवचन, जो सुल्तानों के शासन शासनकाल में प्रशासन की भाषा फारसी में लिखे गए थे। तो यहाँ से देखिए क्वेश्चन तो ये निकलता है कि इस समय प्रशासन की भाषा क्या थी? फारसी में बहुत सारे लेख लिखे गए, इनकी कुछ पुस्तकें लिखी गई जिनके द्वारा हमें इनके बारे में, सल्तनत काल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। कुछ इनके भवन निर्माण है, जैसे कि अभी हमने कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा बनाए गए कुतुब मीनार के बारे में देखा, अलाई दरवाज़ा और बहुत सारी इनकी इमारतें थी जो इन्होंने बनवाई हैं। इन सबसे ही हमें सल्तनत काल के बारे में जानकारी प्राप्त होती है।
ये देखिए, यहाँ पर एक आदमी को लिखते हुए दिखाया गया है, ये कैसे लिख रहा है। सबसे पहले इसने पांडुलिपि तैयार की यहाँ पर कागज़ से, फिर उस पर ये लिख रहा है और कैसे ये सब कार्य यहाँ पर किए जा रहे हैं। तवारीख के लेखक, सचिव, प्रशासक, कवि और दरबारी जैसे कि सुशिक्षित व्यक्ति होते थे जो घटनाओं का वर्णन भी करते थे और शासकों को प्रशासन संबंधी सलाह भी दिया करते थे। ये न्यायसंगत शासन के महत्व पर बल देते थे। अब न्याय चक्र क्या है, चलिए यहाँ पर देखते हैं। तेरहवीं सदी के एक इतिहासकार है फ़क ए मुदब्बिर। इन्होंने लिखा है, राजा का काम सैनिकों के बिना नहीं चल सकता था। सैनिक वेतन के बिना नहीं जी सकते थे। अब वो वेतन आता कहाँ से था? किसानों से एकत्रित किए गए राजस्व से, जो किसानों से कर लिया जाता था, उसे इकट्ठा करके वेतन के रूप में दिया जाता था। मगर किसान भी राजस्व तभी चुका सकते थे जब वे खुशहाल होंगे और प्रसन्न होंगे। ऐसा तब कब हो सकता था? जब राजा न्याय करेगा और ईमानदारी से अपने प्रशासन को बढ़ाएगा। तो कैसे ये चक्र एक दूसरे से मिला हुआ चलता है? किसान खुशहाल कब रहेगा? जब राजा उसे खुश रखेगा, उसके बारे में उसकी सहायता करेगा, उसके कार्य को बढ़ावा मिलेगा। अब राजा जो किसानों से आय प्राप्त होगी उनसे किसे वेतन प्राप्त होगा? सैनिकों को वेतन प्राप्त होगा। जब सैनिकों को वेतन प्राप्त होगा तो वे राजा की सहायता करेंगे सैन्य कार्य में, और इस तरह से राजा फिर से घूम फिर कर राजा पर ही वो व्यवस्था लौट आती है। कुछ और बातें जैसे कि तवारीख के लेखक नगरों में रहते थे। कि अभी हमने तवारीख जो देखा, ये तवारीख के बारे में बता रहे हैं। तवारीख के लेखक कहाँ रहते थे? नगरों में रहते थे, शायद गांव में भी रहते हो। ये अक्सर अपने इतिहास सुल्तानों के लिए उनसे ढेर सारे इनाम और रकम पाने के लिए, इकराम पाने के लिए लिखा करते थे। ये लेखक अक्सर शासकों को जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाए रखने की सलाह देते थे। उनके विचारों से सारे लोग सहमत नहीं होते थे। 1236 में सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी रजिया सिंहासन पर बैठी। उस युग के इतिहासकार मिन्हाज ए सिराज ने क्या कहा है? वे कहते हैं, वह अपने सभी भाइयों में अधिक योग्य और सक्षम थी, लेकिन फिर भी वो एक रानी के को शासक के रूप में मान्यता नहीं दे पा रहे थे। दरबारी जन भी उसके स्वतंत्र रूप से शासन करने की कोशिशों से खुश नहीं थे। सन 1240 में उसे सिंहासन से हटा दिया गया। तो देखिए, मिन्हाज सिराज भी स्वयं कहते हैं कि वो अपने भाइयों में सबसे योग्य थी, लेकिन इसके बावजूद भी उसे कोई भी एक राज रानी के रूप में स्वीकार नहीं करता है। दरबारी जो थे वो भी उसे स्वीकार नहीं करते और इसी तरीके से वो केवल 1236 से 1240 तक ही शासन कर पाती है, उसे फिर हटा दिया जाता है और बाद में उसकी हत्या भी कर दी जाती है।
जन्मसिद्ध अधिकार अभी यहाँ पर शब्द आया था, इसका अर्थ क्या है? जन्मसिद्ध अधिकार अर्थात जन्म के आधार पर विशेष अधिकार का दावा। उदाहरण के लिए लोग मानते थे कि कुलीन व्यक्तियों को कुछ खास परिवार में जन्म लेने के कारण शासन करने का अधिकार विरासत में मिल जाता है और यही होता है जन्मसिद्ध अधिकार। लिंग भेद क्या है? स्त्रियों तथा पुरुषों के बीच सामाजिक तथा शरीर रचना संबंधी अंतर। आमतौर पर यह तर्क दिया जाता है कि ऐसे अंतर के कारण पुरुष स्त्रियों की तुलना में श्रेष्ठ होते हैं। अब मिनाज ए सिराज के विचार रजिया के बारे में दिए गए हैं। मिनाज ए सिराज का सोचना था, ईश्वर ने जो आदर्श समाज व्यवस्था बनाई है, उसके अनुसार स्त्रियों को पुरुषों के अधीन होना चाहिए। रानी का शासन इस व्यवस्था के विरुद्ध आता था, इसलिए वो पूछता है, खुदा की रचना के खाते में उसका ब्यौरा चूँकि मर्दों की सूची में नहीं आता, इसीलिए इतनी शानदार खूबियाँ से भी उसे आखिर हासिल क्या हुआ कि रजिया में इतनी सारी खूबियाँ थी, लेकिन फिर भी उसे क्या हासिल हुआ? रजिया ने अपने अभिलेख और सिक्कों पर अंकित करवाया कि वह सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी। आधुनिक आंध्र प्रदेश के वारंगल क्षेत्र में किसी समय काकतीय वंश का राज्य था। उस वंश की एक रानी हुई है रानी रुद्रमा देवी। रानी रुद्रमा देवी कब हुई है? बारह सौ बासठ से इन्होंने बारह सौ नवासी तक शासन किया, लेकिन इनका व्यवहार रजिया के बिल्कुल विपरीत था। वो कैसे विपरीत था? देखिए, रुद्रमा देवी ने अपने अभिलेखों में अपना नाम पुरुषों जैसा लिखवाकर अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया था। जहां इल्तुतमिश की बेटी रजिया ने एक रानी की तरह शासन किया, वहीं रुद्रमा देवी ने पुरुष बनकर शासन किया था। एक महिला, एक और महिला शासक थी कश्मीर की रानी दिद्दा। इन्होंने 980 से 1003 तक शासन किया था। इनका नाम दीदी बड़ी बहन से निकला। जाहिर है प्रजा ने अपनी प्रिय रानी को ये स्नेह भरा संबोधन दिया होगा। तो इस तरह से ये देखिए कई रानियों के बारे में बताई जो महिला महिला शासन शासिका बनी है इनके बारे में। दिल्ली सल्तनत का विस्तार शमसुद्दीन इल्तुतमिश द्वारा जीते गए प्रमुख शहर कौन कौन से थे ये यहाँ देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर गैरिसन से शहर से साम्राज्य तक। अब यहाँ पर ये सारे क्षेत्र वो हैं जो इल्तुतमिश ने जीते थे, जैसे कि यहाँ काजकोट, नंदाना, लाहौर, मुल्तान, उच्च, इधर बनारस, अवध, रणथंभौर। तो इस पूरे एरिया पर, पूरे क्षेत्र पर इल्तुतमिश ने शासन किया है। भीतरी प्रदेश किसे कहते हैं? किसी शहर या बंदरगाह के आसपास के इलाके जो उस शहर की वस्तु और सेवाओं की पूर्ति करें। गैरिसन शहर क्या होता है? किलेबंद बसाव जहां केवल सैनिक रहते थे। तेरहवीं सदी के आरंभिक वर्षों में दिल्ली के सुल्तानों का शासन गैरिसनों, रक्षक सैनिकों की टुकड़ियों के निवास के लिए बने मजबूत किलेबंद शहरों से परे शायद ही कभी फैला हो।
शहरों से संबंध लेकिन उनसे दूर भीतरी प्रदेशों पर उनका नियंत्रण न के बराबर था, इसीलिए उन्हें आवश्यक सामग्री, रसद आदि के लिए व्यापार, कर या लूटमार पर ही निर्भर रहना पड़ता था। दिल्ली के दूर, दिल्ली से दूर बंगाल और सिंध के गैरिसन शहरों का नियंत्रण बहुत ही कठिन था। बगावत, युद्ध, यहाँ तक कि खराब मौसम से भी, खराब मौसम में भी उनसे संपर्क से नाजुक सूत छिन्न भिन्न हो जाते थे। शासन को अफ़गानिस्तान से आने वाले हमलावरों, सूबेदारों से बराबर चुनौतियाँ मिलती रहती थी, क्योंकि इधर से ही बाहरी जो शासक आते थे, हमला करते थे और भारत में प्रवेश करते थे। जरा सी कमजोरी का आभास मिलते ही विद्रोह का झंडा खड़ा कर देते थे। इन चुनौतियों के चलते हुए सल्तनत बड़ी मुश्किल से किसी तरह अपने आप को बचाए हुई थी। इनका संस्थापन गयासुद्दीन बलबन के शासनकाल में हुआ और इसका विस्तार अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में हुआ। सल्तनत की भीतरी सीमाओं में जो अभियान चले उनका लक्ष्य क्या था? गैरिसन शहरों की पृष्ठभूमि में स्थित भीतरी क्षेत्रों की स्थिति को मजबूत करना। इन अभियानों के दौरान जो गंगा यमुना दोआब से जंगलों को साफ कर दिया गया, उन शिकार और शिकारी संग्राहकों और चरवाहों को उनके पर्यावास से खदेड़ दिया गया था। वह जमीन किसानों को दे दी गई ताकि वे उसमें कृषि कर सकें। व्यापार मार्गों की सुरक्षा और क्षेत्रीय व्यापार की उन्नति की खातिर नए किले, गैरिसन शहर और शहर बनाए गए। दूसरा विस्तार सल्तनत की बाहरी सीमा पर हुआ। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में दक्षिण भारत को लक्ष्य करके कई सैन्य अभियान शुरू किए गए। ये अभियान मोहम्मद तुगलक के समय भी अपनी चरम सीमा पर पहुंच गए थे। इन अभियानों में सल्तनत की सीमाओं ने हाथी, घोड़े, गुलाम और मूल्यवान धातुओं पर कब्जा कर लिया था। दिल्ली सल्तनत की सेना की शुरुआत जो थी, शुरुआत में इनकी सेना कमजोर थी, लेकिन डेढ़ सौ वर्ष बाद मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल के अंत तक इस उपमहाद्वीप का एक विशाल क्षेत्र इसके युद्ध अभियान के अंतर्गत आ चुका था। इसने शत्रुओं की सेनाओं को परास्त किया, शहरों पर कब्जा किया। इसके सूबेदार और प्रशासक मुकदमों में फैसले सुनाते थे, साथ ही किसानों से कर भी वसूलते थे। इतने विशाल क्षेत्र पर देखिए कैसे नियंत्रण कर पाते थे और वो भी कितने प्रभावी तरीके से। अलाउद्दीन खिलजी का दक्षिण भारत अभियान यहाँ पर दिखाया गया है। ये देखिए कैसे यहाँ पर दिल्ली से ये शासन कर रहे थे और उसके बाद यहाँ गुजरात को जीतते हैं बारह सौ निन्यानवे में, तेरह सौ तीन में चित्तौड़ पर विजय प्राप्त करते हैं, तेरह सौ एक में रणथंभौर पर, देवगिरी पर तेरह सौ पाँच में, इधर यहाँ से बारह सौ छियानवे में यहाँ आते हैं, फिर यहाँ से वारंगल, द्वार समुद्रा और तंजावुर। देखिए यहाँ से तो दिल्ली से कैसे इतने बड़े क्षेत्र पर ये शासन करते हैं। इसके बाद बारहवीं सदी के आखिरी दशक में बनी कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद तथा उसकी इमारतें। देखिए कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद जिसे कुतुब मीनार कहा जाता है, ये इसकी मस्जिद और इसके आसपास जो भी यहाँ पर मैं मीनारें बनी हुई हैं, ये देखिए इसकी मीनारें हैं और यहाँ पर जो जो बना, जैसे कि अलाई दरवाज़ा किसने बनवाया था, अलाउद्दीन खिलजी ने। तो यहाँ पर ये कुतुब मीनार के परिसर में ही लोह स्तंभ है, ये सब यहाँ पर दिखाया गया है। यह जामा मस्जिद दिल्ली के सुल्तानों द्वारा बनाए गए सबसे पहले शहर में स्थित है। इतिहास में इस शहर को दिल्ली एक कुहाना अर्थात पुराना शहर कहा गया है। इस मस्जिद का इल्तुतमिश और अलाउद्दीन खिलजी ने और विस्तार किया। मीनार तीन इल्तुत, तीन सुल्तानों, जिनमें कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक द्वारा बनवाई गई थी। कुतुबुद्दीन ऐबक से शुरू करते हैं और लेकिन इसके शुरू, पूरा होने से पहले ही इनकी मृत्यु हो जाती है, फिर इल्तुतमिश इसे पूरा कराते हैं और उसके बाद फिरोज शाह तुगलक द्वारा इसमें ऊपर की मीनार बनवाई जाती है। मस्जिद के बारे में देखते हैं, मस्जिद क्या है? ये एक अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है ऐसा स्थान जहाँ मुसलमान अल्लाह की आराधना में सजदा करते हैं, अर्थात घुटना और माथे टेकते हैं। जामा मस्जिद या या फिर मस्जिद ए जामी ऐसी मस्जिद होती है जहाँ अनेक मुसलमान एकत्र होकर साथ साथ नमाज पढ़ते हैं। नमाज की रस्म के लिए सारे नमाजियों में से सबसे अधिक सम्माननीय और विद्वान पुरुष को इमाम या फिर नेता के रूप में चुना जाता है। इमाम शुक्रवार की नमाज के दौरान धर्मोपदेश या खुतबा भी देता है। तो खुतबा किसे कहा जाता है? धर्मोपदेश को। नमाज के दौरान मुसलमान मक्का की तरफ मुँह करके खड़े होते हैं और भारत में मक्का पश्चिम की ओर पड़ता है, इसीलिए मक्का की ओर की दिशा को किबला कहा जाता है। तो भारत में जो नमाज पढ़ी जाती है पश्चिम दिशा की ओर मुँह करके पढ़ी जाती है और मक्का की दिशा को और की दिशा को क्या कहा जाता है? किबला। अब यहाँ पर देखिए ये एक मस्जिद है। ये मस्जिद कहाँ की है? <clears throat> ये बेगमपुरी मस्जिद है और इसे मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में दिल्ली में उनकी नई राजधानी जहांपनाह की मुख्य मस्जिद के तौर पर बनवाया गया था। दिल्ली के सुल्तानों ने सारे उपमहाद्वीप में अनेक शहरों में मस्जिदें बनवाई। इससे उनके मुसलमान और इस्लाम के रक्षक होने के दावे को बल मिलता है। समान आचार संहिता और आस्था का पालन करने वाले श्रद्धालुओं के परस्पर एक समुदाय से जुड़े होने का बोध उत्पन्न करने में भी मस्जिदें सहायक है। एक समुदाय का अंग होने के बोध को प्रबल करना था, क्योंकि मुसलमान अनेक भिन्न भिन्न प्रकार की पृष्ठभूमियों से भी आते थे। ये देखिए, ये मोट की मस्जिद है जो सिकंदर लोदी के शासनकाल में बनवाई गई थी। और इधर जमाली कमाली की मस्जिद, ये जिसे 1520 में बनवाया गया था। और आगे देखते हैं, खिलजी और तुगलक के वंश के अंतर्गत प्रशासन और समेकन के बारे में देखते हैं, जो खिलजी वंश और तुगलक वंश में क्या क्या हुआ है। दिल्ली सल्तनत जैसे विशाल साम्राज्य के समेकन के लिए विश्वसनीय सूबेदार और प्रशासकों की जरूरत थी। दिल्ली के आरंभिक सुल्तान जैसे कि इल्तुतमिश सामंत और जमींदारों के स्थान पर अपने विशेष गुलामों को सूबेदार नियुक्त करना ज़्यादा पसंद करते थे। इन गुलामों को फारसी भाषा में क्या कहा जाता है? गुलामों को कहा जाता था बंदगा।
इन्हें सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। इन्हें राज, उन्हें राज्य के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण राजनीतिक पदों पर काम करने के लिए बड़ी सावधानी से प्रशिक्षित भी किया जाता था। चूँकि वे पूरी तरह से अपने मालिक पर निर्भर होते थे, इसलिए सुल्तान भी विश्वास करके उन पर निर्भर हो सकते थे। क्योंकि इल्तुतमिश स्वयं एक दास रहा है किसका? कुतुबुद्दीन ऐबक का। इसलिए इनके यहाँ पर ये गुलाम व्यवस्था थी। बेटों से बढ़कर गुलाम, ये देखिए यहाँ पर दी कितनी अच्छी बात दी गई है। ये सुल्तानों को सलाह दी जाती थी, जिस गुलाम को हमने पाला पोसा और आगे बढ़ाया है उसकी देखभाल हमें करनी चाहिए, क्योंकि तकदीर अच्छी हो तभी पूरी ज़िंदगी में कभी-कभी ही योग्य और अनुभवी गुलाम मिलता है। बुद्धिमानों का कहना है कि योग्य और अनुभवी गुलाम बेटे से भी बढ़कर होता है, अर्थात जो अनुभवी गुलाम होता है वो अपने बेटे से भी बढ़कर होता है। खिलजी और तुगलक शासक बंदरगाह का इस्तेमाल करते रहे, साथ ही अपने आश्रित निम्न वर्ग के लोगों को भी ऊंचे पदों पर बिठाते रहे। ऐसे लोगों को सेनापति और सूबेदार जैसे पद दिए जाते थे, लेकिन इनसे राजनीतिक अस्थिरता भी पैदा होने लगी। गुलाम और आश्रित अपने मालिक और संरक्षकों के प्रति तो वफादार रहते थे, लेकिन जो बाद में उनके उत्तराधिकारी होते थे वो उनके प्रति वफादार नहीं रहे। नए सुल्तानों के अपने नौकर होते थे। फलस्वरूप किसी नए शासक के सिंहासन पर बैठते ही प्राय नए और पुराने सरदारों के बीच जो टकराहट थी वो शुरू हो जाती थी। सुल्तानों द्वारा जो निचले तबके के लोग थे उन्हें संरक्षण दिए जाने के कारण उच्च वर्ग के कई लोगों को भी गहरा धक्का लगता था और वे उनसे रुष्ट हो जाते थे। फारसी तवारीख के लेखकों ने निचले खानदान के लोगों को ऊंचे पदों पर बैठाने के लिए दिल्ली के सुल्तानों की आलोचना भी की है। सुल्तान मोहम्मद तुगलक के अधिकारियों के बारे में बता रहे हैं। सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने अजीज खुमार नामक कलाल जो शराब बेचने वाला था, फिरोज हज्जाई नामक नाई, मनका तब्बाक नामक बावर्ची और लड्डा तथा पीरा नामक मालियों को ऊंचे प्रशासनिक पदों पर बिठाया था। तो देखिए इन्होंने किन किन को अपने ऊंचे प्रशासनिक पद दिए हैं, एक शराब बेचने वाले को, एक बावर्ची को, नाई को और माली को। चौदहवीं सदी के मध्य इतिहासकार जियाउद्दीन बर्नी ने इन नियुक्तियों का उल्लेख सुल्तान की राजनीतिक विवेक के नाश और शासन की अक्षमता के उदाहरणों के रूप में किया है और इस तरह से इनके इन कार्यों की आलोचना भी की गई है। पहले वाले सुल्तानों की ही तरह खिलजी और तुगलक शासकों ने भी सेना नायकों को भिन्न भिन्न आकार के इलाकों के सूबेदार के रूप में नियुक्त किया। ये इलाके इक्ता कहलाते थे और इन्हें संभालने वाले अधिकारी इक्तादार और या फिर मुक्ति कहलाते थे। मुक्ति का फर्ज क्या था? सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना और इक्तों में कानून और व्यवस्था को बनाए रखना। अपनी सैनिक सेवाओं के बदले में वेतन के रूप में मुक्ति अपने इलाकों से राजस्व की वसूली किया करते थे। राजस्व के रूप में मिली रकम से ही वे अपने सैनिकों को भी तनख्वाह दिया करते थे। मुक्ति लोगों पर काबू रखने का सबसे प्रभावी तरीका ये था कि उनका पद वंश परंपरा से न चले और कोई भी इकता थोड़े थोड़े समय के लिए ही मिले, जिसके बाद उनका स्थानांतरण कर दिया जाए। इससे वे अच्छे तरीके से कार्य करते थे। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में नौकरी के इन कठोर नियमों का बड़ी सख्ती से पालन किया जाता था। मुक्ति लोगों द्वारा एकत्रित किए गए राजस्व की रकम का हिसाब लेने के लिए राज्य द्वारा लेखाधिकारी नियुक्त किए जाते थे और इस बात का ध्यान रखा जाता था कि मुक्ति राज्य द्वारा निर्धारित कर ही वसूलें और तय संख्या के अनुसार ही वे सैनिक रखें। जब दिल्ली के सुल्तान शहरों से दूर आंतरिक इलाकों को भी अपने अधिकार में ले आए तो उन्होंने भूमि के स्वामी, सामंत और अमीदार, अमीर जमींदारों को भी अपनी सत्ता के आगे झुकने के लिए बाध्य कर दिया। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में भू राजस्व के निर्धारण और वसूली के कार्य को राज्य अपने नियंत्रण में ले आया था। स्थानीय सामंतों से कर लगाने का अधिकार छीन लिया गया, बल्कि स्वयं उन्हें भी कर चुकाने के लिए बाध्य किया गया। तो देखिए, जहाँ सामंत स्वयं कर वसूलते थे, अब क्या होता था कि सामंतों से भी कर वसूला जाने लगा। सुल्तान के प्रशासकों ने ज़मीन की पैमाइश की और इसका हिसाब बड़ी सावधानी से रखा। कुछ पुराने सामंत और जमींदार राजस्व के निर्धारण और वसूली अधिकारी के रूप में सुल्तान सुल्तान की नौकरी करने लगे। उस समय तीन तरह के कर थे। अभी तीन तरह के कर कौन कौन से थे? एक कर कृषि पर लगाया जाता था, जिसे खराज कहा गया। तो खराज क्या था? ये कृषि कर था। और जो किसानों की उपज का लगभग पचास प्रतिशत होता था। तो खराज कर कितना था? उपज का पचास प्रतिशत और ये कृषि कर था। दूसरा कर मवेशियों पर लगाया जाता था और तीसरा कर लगाया जाता था घरों पर। ये याद रखना ज़रूरी है कि इस उपमहाद्वीप का काफ़ी बड़ा हिस्सा दिल्ली के सुल्तानों के अधिकार से बाहर ही था। दिल्ली से बंगाल जैसे सुदूर प्रांतों पर नियंत्रण करना मुश्किल था और दक्षिण भारत की विजय के तुरंत उपरांत ही वो पूरा क्षेत्र फिर से स्वतंत्र हो गया, क्योंकि जो दक्षिण का क्षेत्र था वो काफ़ी दूर पड़ता था और जैसे ही ये उन पर विजय प्राप्त करके वापस लौटते थे तो कुछ ही समय बाद वहाँ पर विद्रोह हो जाता था और वे शासक स्वयं को फिर से स्वतंत्र घोषित कर लिया करते थे। यहाँ तक कि गंगा के मैदानी इलाके में भी घने जंगल वाले क्षेत्र ऐसे थे जिनमें बैठने में सुल्तान की सेनाएँ असक्षम थी। स्थानीय सरदारों ने इन क्षेत्रों में अपना शासन जमा लिया। अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक इन इलाकों पर ज़ोर ज़बरदस्ती अपना अधिकार जमा तो लेते थे, परंतु वह अधिकार कुछ ही समय तक रह पाता था।
सरदार और उनकी किलेबंदी के बारे में देखते हैं। अफ्रीकी देश मोरक्को से चौदहवीं सदी में भारत आए यात्री इब्न बतूता ने बताया। तो ये देखिए यहाँ से क्वेश्चन निकल कर आता है। एक तो इब्न इब्न बतूता कौन थे? ये एक यात्री थे, कहाँ के? मोरक्को के। मोरक्को कहाँ पर है? अफ्रीका में है। और कब आए थे भारत? चौदहवीं सदी में। इन्होंने कहा है कि सरदार कभी कभी चट्टानी उबड़ खाबड़ पहाड़ी इलाकों में किले बनाकर रहते थे और कभी कभी बाँस के झुरमुटों में रहते थे। भारत में बाँस पोला नहीं जाता, पोला नहीं होता, ये बहुत बड़ा होता है। इसके अलग अलग हिस्से आपस में इस तरह से गुथे होते हैं कि उन पर आग का भी असर नहीं होता और वे कुल मिलाकर बहुत ही मजबूत होते हैं। सरदार इन जंगलों में रहते हैं और जो इनके लिए किले की प्राचीर का भी काम देते हैं। इस दीवार के घेरे में ही उनके मवेशी और फसल रहते हैं। अंदर ही पानी उपलब्ध होता है, अर्थात वहाँ एकत्रित हुआ वर्षा का जल, इसलिए उन्हें प्रबल बलशाली सेनाओं के बिना हराया नहीं जा सकता। ये सेनाएँ जंगल में घुसकर खासतौर से तैयार किए गए औजारों से बांसों को काट डालती है। तो ये देखिए, ये वर्णन किसने किया था? मोरक्को के यात्री इब्न बतूता का वर्णन था। इसके बाद यहाँ चंगेज खां के बारे में बात हो रही है। चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने 1219 में उत्तर पूर्वी ईरान में ट्रांस ऑक्सियाना, जिसे वर्तमान में उज्बेकिस्तान कहा जाता है, इस पर हमला किया था और उसके बाद शीघ्र ही दिल्ली सल्तनत को भी उनका दावा झेलना पड़ा। अर्थात इसके बाद उन्होंने दिल्ली पर आक्रमण किया। अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के शासनकाल के आरंभ में दिल्ली पर मंगोलों के दावे बढ़ गए। इनसे मजबूर होकर दोनों ही सुल्तानों को एक विशाल स्थानीय सेना रखनी पड़ी। इतनी विशाल सेना को संभालने के लिए प्रशासन के लिए बहुत बड़ी चुनौती थी, क्योंकि इतनी बड़ी सेना को जब रखना पड़ता था तो उनका रख रखाव, उन पर सैन्य बहुत खर्च होता था, उन्हें वेतन भी देना पड़ता था। तो यहाँ पर देखिए दोनों के बारे में बात हो रही है, अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के बारे में। तो दिल्ली पर दो बार आक्रमण हुए हैं अलाउद्दीन खिलजी के समय मंगोलों के, कब कब? बारह सौ निन्यानवे और तेरह सौ में, बारह सौ निन्यानवे तेरह सौ में और तेरह सौ दो से तेरह सौ तीन के बीच। इनका सामना करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने एक विशाल स्थायी सेना रखी थी। मोहम्मद तुगलक के समय बात की जाए तो इनके शासन के प्रारंभिक वर्षों में सल्तनत पर हमला हुआ और मंगोल सेना परास्त हो गई। मोहम्मद तुगलक को अपनी सेना की शक्ति और अपने संसाधनों पर इतना विश्वास था कि उसने ट्रांसऑक्सियाना पर भी आक्रमण की योजना बना ली थी। एक स्थायी सेना तैयार करना उसका आक्रामक कदम था। इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी ने अपने सैनिकों के लिए सीरी नामक एक नया गैरिसन शहर बनाया। इधर तुगलक की बात की जाए तो नया गैरिसन शहर बनाने के स्थान पर दिल्ली के चार शहरों में सबसे पुराने शहर दिल्ली कुहाना को निवासियों से खाली करवाकर वहां सैनिक छावनी इन्होंने बनवा दी। तो जहां अलाउद्दीन खिलजी ने नया शहर बनवाया, वहीं मोहम्मद बिन तुगलक ने नया शहर न बसाकर जो पुराना शहर था उसे ही निवासियों से खाली करवाकर उसे सैनिक छावनी में बदल दिया था। पुराने शहर के निवासियों को दक्षिण में बनी नई राजधानी दौलताबाद भेज दिया गया।
अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बात की जाए तो इन्होंने अपने सैनिकों का पेट भरने की समस्या को गंगा यमुना के बीच की भूमि से कर के रूप में खेती की पैदावार कर इकट्ठी करके हल किया और उन पर कर बढ़ा दिया गया, कितना पचास परसेंट तक कर लगाकर अपने सैनिकों को भोजन की व्यवस्था की। इधर अगर इनकी मोहम्मद बिन तुगलक की बात की जाए तो इन्होंने सेना को खिलाने के लिए उसी इलाके से खाद्यान्न इकट्ठा किया, लेकिन सैनिकों की विशाल संख्या की ज़रूरतें पूरी करने के लिए सुल्तान ने अतिरिक्त कर भी लगाए थे और इसी समय यहाँ पर अकाल भी पड़ गया था। अब सैनिकों को वेतन की बात आती है तो अलाउद्दीन खिलजी ने वेतन कैसे दिया? अलाउद्दीन ने सैनिकों को वेतन इक्ता के स्थान पर नगद वेतन दिया। इक्ता क्या था? सैनिकों को वेतन के बदले भूमि दी जाती थी, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी ने भूमि न देकर नकद वेतन दिया था। सैनिक अपना आवश्यक सामान दिल्ली के व्यापारियों से खरीदते थे और यह आशंका थी कि व्यापारी अपनी चीज़ों की कीमतें बढ़ा देंगे। इसे रोकने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली में चीज़ों को, चीज़ों जो वस्तुएं थी उनकी कीमतों पर नियंत्रण लागू कर दिया। अफसर बड़ी सावधानी से कीमतों का सर्वेक्षण करते थे और जो व्यापारी निश्चित दरों का उल्लंघन करते थे उन्हें सजा भी मिलती थी। अब मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में देखते हैं, इन्होंने वेतन कैसे दिया। इन्होंने भी नगद वेतन दिया, लेकिन कीमतों पर नियंत्रण करने की जगह उसने कुछ कुछ आज की कागजी मुद्रा की तरह टोकन अर्थात सांकेतिक मुद्रा चलाई। ये सिक्के धातु के बने थे, लेकिन सोने चांदी के न होकर ये सस्ती धातु से बने थे। चौदहवीं सदी के लोगों को इस मुद्रा पर भरोसा नहीं था, वे बहुत चतुर थे, इसीलिए उन्होंने क्या किया, सोने चांदी के सिक्के बचाकर अपने पास रख लिए और अपने तमाम कर इस टोकन मुद्रा से ही वो चुकाने लगे। इस सस्ती मुद्रा जैसे जाली सिक्के में भी बड़ी आसानी से बनाए जा सकते थे। इसके बाद प्रशासनिक कदम के बारे में देखते हैं। अलाउद्दीन ने प्रशासनिक कदम काफ़ी सफल रहे। इतिहासकारों ने कीमतों में कमी, बाजार में वस्तुओं की कुशलता से आपूर्ति के लिए उसके शासनकाल की बहुत प्रशंसा की है। मंगोल आक्रमणों के खतरे का भी उसने सफलतापूर्वक सामना किया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने जो कदम उठाए प्रशासनिक कार्यों के लिए वो असफल रहे। कश्मीर पर उसका आक्रमण पूरी तरह से विफल रहा। तब उसने तूरान पर हमला करने का इरादा छोड़ दिया और अपनी विशाल सेना को भंग कर दिया। इसी बीच उसने कुछ प्रशासनिक कदम और उठाए थे जिनसे उसे और परेशानी हुई, जैसे कि दौलताबाद ले जाए जाने से लोग बहुत नाराज़ थे। दौलताबाद क्यों लेकर गया? क्योंकि उसने अपनी राजधानी दिल्ली के स्थान पर दौलताबाद को बनाया ताकि वह केंद्र में केंद्र में रहकर शासन कर सके। करों में वृद्धि और गंगा यमुना के दोआब में अकाल से विक्षुब्ध जनता बगावत पर उतर आई। उसके समय गंगा यमुना के दोआब में बहुत भयंकर अकाल पड़ा था, जिससे जनता बगावत पर उतर आई और मोहम्मद तुगलक को अंततः टोकन की मुद्रा वापस लेनी पड़ी थी। टोकन मुद्रा वापस क्यों लेनी पड़ी? क्योंकि जनता ने अपने सोने चांदी के सिक्कों को अपने पास इकट्ठा कर लिया और नकली मुद्रा अपने घर पर ही बनानी शुरू कर दी थी।
तो ये हमने अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक की सेनाओं के बारे में, उनके प्रशासन के बारे में तुलना करके देखा। इसके बाद इन तमाम असफलताओं की गिनती करने में भी हम कभी-कभी भूल जाते हैं कि सल्तनत के इतिहास में पहली बार दिल्ली के किसी सुल्तान ने मंगोल इलाके को फतेह करने के अभियान की योजना बनाई थी। जहां अलाउद्दीन खिलजी का बल प्रतिरक्षा पर था, वहीं मोहम्मद तुगलक के द्वारा उठाए गए कदम मंगोलों के विरुद्ध सैनिक आक्रमण की योजना का हिस्सा थे। अब फिर से एक बार फिर तालिका एक को देखिए। तालिका में क्या था? उस तालिका में सारे जो सुल्तान सल्तनत काल के शासक रहे हैं उनके बारे में हमने देखा था। तो अब तक खिलजी वंश के बारे में पढ़ चुके हैं। तुगलक वंश के बाद 1526 तक दिल्ली और आगरा पर किसने शासन किया? सैयद और लोदी वंश ने। तब तक जौनपुर, बंगाल, मालवा, गुजरात, राजस्थान और पूरे दक्षिण भारत में स्वतंत्र शासक उठ खड़े हुए थे। इनकी राजधानियां समृद्ध थी और राज्य फल फूल रहे थे। इसी काल में अफगान और राजपूत जैसे नए शासक भी उभर कर आए। इस काल में स्थापित राज्यों में कुछ छोटे थे तो पर कुछ शक्तिशाली भी थे। उनका शासन बहुत ही कुशल और सुव्यवस्थित तरीके से चल रहा था। शेर शाह सूरी जो 1540 से 1545 तक शासन करते हैं दिल्ली पर, इन्होंने बिहार में अपने चाचा के एक छोटे से इलाके में प्रबंधक के रूप में कार्य शुरू किया था और आगे चलकर इतनी उन्नति की कि मुगल सम्राट हुमायूं जो 1530 से 1540 तक शासन करते हैं, हुमायूं के बारे में बात हो रही है, और फिर 1555 से छप्पन तक शासन किया, उन्हें भी चुनौती थी और हुमायूं को परास्त करके ही दिल्ली पर 1540 से 1545 तक इन्होंने शासन किया था। शेरशाह ने दिल्ली पर अधिकार करके स्वयं अपना राजवंश स्थापित किया, जिसे सूरवंश के नाम से जाना जाता है। सूरवंश ने केवल पंद्रह वर्ष तक शासन किया है दिल्ली पर, लेकिन इसके प्रशासन ने अलाउद्दीन खिलजी वाले कई तरीकों को अपनाकर उन्हें और भी चुस्त बना दिया। महान सम्राट अकबर, जो 1556 से 1605 तक शासन करते हैं, ने जब मुगल साम्राज्य को समेकित किया तो उसने अपने प्रतिमान के रूप में शेर शाह की प्रशासन व्यवस्था को ही अपनाया था। तीन श्रेणियां, ईश्वरीय शांति, नाइट और धर्मयुद्ध। चलिए इनके बारे में देखते हैं क्या है। तीन श्रेणियों का विचार सबसे पहले ग्यारहवीं शताब्दी के आरंभ में फ्रांस में सूत्रबद्ध किया गया। इनके अनुसार समाज को तीन वर्गों में विभाजित किया गया। कौन कौन से वर्ग थे? पहला वर्ग था प्रार्थना करने वालों का, दूसरा था युद्ध करने वाले का और तीसरा था खेती करने वालों का। तीन वर्ग समाज में के इस विभाजन को ईसाई धर्म का समर्थन भी प्राप्त था। विभाजन से ईसाई धर्म को समाज में प्रबल प्रभाव को और भी दृढ़ करने में सहायता मिली थी। इस विभाजन से योद्धाओं का एक नया समूह भी उभरा और इन योद्धाओं को कहा गया नाइट। ईसाई धर्म एक समूह को संरक्षण देता था और अपनी ईश्वरीय शांति की अवधारणा के प्रसार में उनका उपयोग करता था। नाइटों से अपेक्षा की जाती थी कि वे धर्म और ईश्वर की सेवा में समर्पित योद्धा रहे। कोशिश ये रहती थी कि इन योद्धाओं को आपसी लड़ाई भिड़ाई से विमुख करके उन मुसलमानों के विरुद्ध युद्ध करने भेज दिया जाए, जिन्होंने यरूशलेम शहर पर कब्जा कर रखा था। अब इसके फलस्वरूप परिणाम स्वरूप सैनिक अभियानों की एक श्रृंखला चली, जिसे क्रूसेड कहा गया। क्रूसेड अर्थात धर्मयुद्ध कहा गया। ईश्वर और धर्म की सेवा में किए गए इन अभियानों ने नाइटों की हैसियत पूरी तरह से बदल डाली। पहले नाइटों की गिनती कुलीन में नहीं होती थी, लेकिन फ्रांस में ग्यारहवीं सदी के अंत तक और जर्मनी में उससे एक सदी बाद इन योद्धाओं के दीनहीन अतीत को भुला दिया गया और बारहवीं सदी तक तो कुलीन वर्ग के लोग भी नाइट कहलाना पसंद करने लगे थे। इसके साथ ही हमारा ये लेसन कंप्लीट होता है, जिसमें हमने आज सल्तनत काल के बारे में पढ़ा, दिल्ली के जो जो सुल्तान रहे हैं, उनकी सैन्य व्यवस्था क्या थी, उन्होंने क्या क्या कार्य किए हैं, ये सब हमने इस लेसन में पढ़ा। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी? अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे डेली क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।